योगी का मंदिर बनवाकर खेला सरकारी जमीन पर कब्जे का खेल, अब हर हाल में जाना पड़ेगा जेल। चाचा ने खोल दी भतीजे की पोल, पहले बगीचा बेचा, बगीचा का पैसा हड़पा और फिर मंदिर बनवा दिया। मंदिर में लगा ताला, मूर्ति हो गई गायब। योगी भक्त अड़ा, मैंने कुछ गलत नहीं किया। ये योगी भक्त प्रभाकर मौर्य हैं, जिनके लिए सीएम योगी भगवान हैं। ये उनका ही गाना गाते हैं, उनकी ही पूजा करते हैं, उन्हें ही भोग लगाते हैं और उनकी ही भक्ति में रमे रहते हैं। लेकिन ये भक्ति निष्काम भावना वाली नहीं थी। शुरू में तो लोगों ने सोचा कि प्रभाकर सच में योगी भक्त हैं, लेकिन जब उनके चाचा ने पोल खोली तो पूरी कहानी ही बदल गई। पहले सुनिए प्रभाकर के चाचा ने क्या क्या आरोप लगाए हैं, उसके बाद आपको बताते हैं कि कुछ दिन के अंदर मंदिर से मूर्ति कैसे गायब हो गई। पुलिस कहती है कि कोई और ले गया और गांव वाले कहते हैं मूर्ति पुलिस ले गई। सीएम योगी का मंदिर सरकारी बंजर जमीन पर बना है। वहां पहले से ही शनि मंदिर, दुर्गा मंदिर है। ये जमीन कई पुश्तों से हमारे कब्जे में है। इस जमीन पर पेड़ लगे थे जिन्हें प्रभाकर ने बिना मुझसे पूछे बेच दिया और पूरी जमीन पर कब्जा करने की नीयत से इस पर मंदिर बनवा दिया, जबकि इसमें हमारा भी हिस्सा है। 2-4 दिन पहले वहां योगी जी की मूर्ति रख दी और हमें धमकी दे रहे हैं कि हम योगी भक्त हैं, हमारे ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी। मतलब पूरा खेल सरकारी जमीन पर कब्जे का है। अब कब्जा पर कोई पेड़ लगाए, खेती करे या मंदिर बनवाए, कब्जा तो कब्जा होता है। इसलिए जब प्रभाकर के चाचा ने सीएम योगी से शिकायत की तो योगी ने सीधा जांच के आदेश दे दिए। डीएम साहब अब जमीन का रिकॉर्ड निकलवा रहे हैं। पटवारी बंजर जमीन का इतिहास निकालने में जुटे हैं ताकि ये पता चल सके कि सच क्या है। अगर जमीन सरकारी निकली तो समझिए बुलडोजर चलना तय है। फिर ना तो प्रभाकर के चाचा को हिस्सा मिलेगा और ना ही वहां योगी का मंदिर रहेगा, क्योंकि सीएम योगी इस तरह के भूमाफियाओं पर पहले से ही सख्त हैं। ऐसा भी हो सकता है कि अयोध्या के कल्याण भद्रसा गांव के कई लोगों के घर भी बुलडोजर चल जाएं, क्योंकि प्रभाकर मौर्य का कहना है कि हमारे गांव के लोगों ने 50 बीघे से ज्यादा जमीन पर कब्जा किया हुआ है। हम अच्छा काम कर रहे हैं तो लोग हमारे ऊपर उंगली उठा रहे हैं। जांच के बाद सबके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, हमने कुछ भी गलत नहीं किया है। हालांकि इन सबके बीच जो हैरान कर देने वाली कहानी सामने आई वो ये कि मंदिर में सीएम योगी आदित्यनाथ की मूर्ति गायब हो गई है। गांव वालों का कहना है कि पुलिस की गाड़ी से कुछ लोग आए थे और मूर्ति उठाकर ले गए, जबकि पुलिस का कहना है कि कोई मूर्ति उठाकर ले गया है, हमें इसकी जानकारी नहीं है, हम इसकी जांच कर रहे हैं। जिस मंदिर में सीएम योगी को भोग लग रहा था, जहां उनकी पूजा हो रही थी, वहां फिलहाल ताला लगा हुआ है। अब जब तक जांच नहीं हो जाती तब तक से सब कुछ लोगों ने मूर्ति गायब कर दी है। ऐसे में हम कह सकते हैं कि कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि खेल सरकारी जमीन पर कब्जे का है। मुंबई से लेकर दिल्ली तक और यूपी से लेकर बिहार तक ऐसे कई केस हैं अब तक सामने आ चुके हैं। इसलिए पहले नज़र में ऐसा ही लगता है कि पूरी कहानी कब्जे के लिए ही रची गई है, लेकिन इस कहानी में कुछ और भी खेल हो सकता है।
Bureau report, news world India.